Hey guys, welcome back to another video. I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। मार्केट की कंडीशन पहले से थोड़ी इंप्रूव हुई है। इथेरियम का प्राइस पच्चीस सौ डॉलर के ऊपर आ गया है। bitcoin का प्राइस अपने बॉटम जो कि थर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर के भी नीचे चला गया था, वहाँ से ऑलमोस्ट पंद्रह परसेंट का पंप आ चुका है। और जैसे कि हमने कल वाली वीडियो में डिस्कस किया था कि इस लेवल के ऊपर यानी कि थर्टी एट थाउजेंड डॉलर के ऊपर आना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब भी bitcoin का प्राइस इतनी तेज़ी से क्रैश हुआ है कि ten thousand dollar within a week गिर गया एंड आर एस आई जो है वो ट्वेंटी तक चली गई थी, फियर एंड ग्रीड इंडेक्स दस बारह के आसपास चल रहा था। तो हमेशा ऐसी कंडीशन में हमें रिलीफ बाउंस ज़रूर देखने को मिलता है बीस से पच्चीस परसेंट का, बट उसका मतलब ये नहीं होता है कि वहाँ से मार्केट जो है रिकवर होगी या वापस bitcoin एकदम से पंप हो जाएगा। उसी के बारे में इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं कि क्या नेक्स्ट हमें देखने को मिल सकता है, जो FOMC की मीटिंग है उसका रिजल्ट आने से crypto पे क्या इंपैक्ट हो सकता है, प्राइसेस कहाँ पे जा सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें, जैसे कि हम अभी डिस्कस कर रहे थे रिलीफ बाउंस के बारे में, तो ऑलरेडी फिफ्टीन परसेंट के आसपास हमें मिल चुका है, बट यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड डॉलर का जो लेवल है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है कि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा। एंड then जब bitcoin इसके ऊपर स्टेबल हो जाता है देन मार्केट के अंदर हम थोड़ी रिकवरी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अनलेस अगर यहाँ पे इसको ब्रेक नहीं करता है, वॉल्यूम नहीं आती है मार्केट के अंदर, नए इन्वेस्टर नहीं आते हैं, तो यहाँ से प्राइसेस जो है वापस नीचे की तरफ जा सकते हैं। क्योंकि आपको पता होगा मार्केट के अंदर काफ़ी तरह की चीज़ें चल रही है, ग्लोबल लेवल पे टेंशन चल रही है। और यहाँ पे अगर FOMC की मीटिंग की बात करें तो उसकी भी डिस्कशन चल रही है कि FOMC की मीटिंग के बाद crypto की जो मार्केट है, सिर्फ crypto ही नहीं, इसके साथ साथ फाइनेंशियल पूरी मार्केट उसके ऊपर इंपैक्ट करने वाली है, क्योंकि वहाँ पर पता लगेगा कि इंटरेस्ट रेट्स हाइक होंगे या नहीं होंगे, बाकी चीज़ें होंगी, कितना बेसिस पॉइंट बनाना पड़ेगा। तो उसके बेसिस पे जैसे कि हम देख सकते हैं ऑलरेडी एक वीक से मार्केट गिर रही है। एशियन मार्केट की बात करें तो पूरी क्रैश हो चुकी है, bitcoin का प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा क्रैश हुआ है। तो वहाँ पे अगर हमें पॉजिटिव कुछ रिजल्ट देखने को मिलता है तो हो सकता है मार्केट के अंदर रिकवरी हो और हमें फोर्टी थाउजेंड डॉलर भी ब्रेक होता हुआ दिखे। लेकिन अगर रिकवरी नहीं होती है, कुछ नेगेटिव आता है, तो हो सकता है हमें यहाँ पे थर्टी थाउजेंड डॉलर की, जो कि एक वेरी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, वहाँ तक भी bitcoin का प्राइस देखने को मिल सकता है। तभी आपको बोला जाता है कि लेवल बाय लेवल चलिए, ऐसा मत सोचिए कि मार्केट के अंदर बीस परसेंट का जंप आ गया है तो यहाँ से मार्केट टोटली रिकवर हो जाएगी। तो आपको एकदम से पूरी इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है, जो आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हो वो बेस्ट है, क्योंकि अभी से दो तीन महीने के बाद मार्केट काफ़ी अच्छी एक्सपेक्टेड है। लेकिन अभी अगर हम शॉर्ट टर्म की बात करें तो आप थोड़ा सा केयरफुल प्ले करें, क्योंकि यहाँ पे जब तक फोर्टी थाउजेंड डॉलर ब्रेक नहीं करता, उसके ऊपर स्टेबल नहीं होता है, तब तक मार्केट के अंदर ज़्यादा रिकवरी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। बट होपफुली मार्केट के अंदर पॉजिटिव आया FOMC की जो मीटिंग है उसकी वजह से जो एशियन मार्केट है, यूएस मार्केट के ऊपर इतना इफेक्ट नहीं पड़े, क्योंकि जैसे कि अगर हम FOMC की बात करें तो जैसे इंडिया का आरबीआई है जो कि मॉनेटरी पॉलिसी बनाता है, वैसे ही फेडरल है यूएस का जो कि मॉनेटरी पॉलिसी बनाता है। तो वो इंटरेस्ट रेट हाइक करते हैं, इंटरेस्ट रेट गिराते हैं, तो उस पर आपको पता है यूएस डॉलर जो है वो डोमिनेटिंग करेंसी है पूरे वर्ल्ड की, तो उसकी वजह से पूरे दूसरी नेशनैलिटीज़ के ऊपर, दूसरी कंट्रीज़ के ऊपर सब चीज़ों का इफेक्ट पड़ता है, मार्केट के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि इवेंचुअली सब चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई है। और तभी हमें पता है कि आने वाले टाइम में bitcoin इतना ज़्यादा वर्क करने वाला है, क्योंकि जिससे जो अभी की डोमिनेटिंग पावर है यूएस डॉलर की वो कम हो सके एंड उसका इंपैक्ट बाकी कंट्रीज पे इतना ज़्यादा नहीं दिखे। तो ये चीज़ थी इसी वीडियो के अंदर मैं आपको यही अपडेट करना चाहता था कि कल हमें रिजल्ट देखने को मिलता है FOMC का, तो उससे क्या इंपैक्ट हमें देखने को मिल सकता है, वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसी के साथ साथ bitcoin अगर thirty seven thirty eight thousand dollar के ऊपर स्टेबल होता है तो यहाँ पे हमें आने वाले टाइम में रिलीफ बाउंस भी देखने को मिल सकते हैं। बाकी कुछ भी चेंजेस होते हैं तो हम आपके Telegram के ऊपर अपडेट करेंगे। एंड ऑल्सो आज Republic डे है तो happy Republic day to everyone. हमने इतनी डेवलपमेंट की है, अगर हम बात करें तो भी इंडिया जो है बहुत तेज़ी से प्रोग्रेस कर रहा है और आने वाले पाँच साल के अंदर मैं मानता हूँ कि India one of the biggest economy हो सकता है पूरे वर्ल्ड की, क्योंकि जिस तरीके से चीज़ें चल रही है अगर हम डिस्कस करें तो इंडिया अभी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथन है। अगर हम उसके डेट्स की बात करें, अगर उसकी रिजर्व्स की बात करें तो रिजर्व अभी के टाइम में डेट से ज़्यादा चल रहे हैं, जबकि यूएस या फिर चाइना जैसी बड़ी कंट्रीज़ के अंदर भी हमें ये चीज़ नहीं देखने को मिल रही है। तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ें हैं, हमारा देश काफ़ी तेज़ी से तरक्की कर रहा है। And once again happy Republic Day. And हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक अच्छी वीडियो के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।